Welcome back to channel student. तो उम्मीद करते हैं हम कि आप लोग तैयारी बहुत बढ़िया से कर रहे होंगे, ठीक है। एग्ज़ाम का टाइम आने वाला है, बढ़िया से तैयारी कीजिए। होली भी आने वाला है तो थोड़ा सा होली में भी एंजॉय कीजिए और थोड़ा पढ़ाई पे भी ध्यान दीजिए, ठीक है। अभी जितना अच्छा से पढ़ लीजिएगा उतना ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा। तो चलिए हम लोग आज कर रहे हैं आ, वही class tenth model paper set 4, ठीक है। साइंस का आज सेट 4 करेंगे। सेट 1 2 3 4 सारा हो चुका है। अच्छा मतलब 4 अभी हम लोग कर देंगे तो ये भी हो जाएगा, ठीक है। और ये सारा वीडियो आप देखने के लिए आप मेरा प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। मॉडल पेपर के नाम से एक प्लेलिस्ट है, class tenth model paper new model paper करके होगा, तो उसमें आप ये सारा वीडियो को देख सकते हैं। दूसरी बात, आपको ये सारा मॉडल पेपर का चाहिए, क्वेश्चन चाहिए, सारा मॉडल पेपर चाहिए, तो आप मेरा telegram channel है amit educatocity, इसी टेली इसी को आप टेलीग्राम में सर्च कीजिएगा तो आपको वहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ से आप आराम से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये मेरा telegram channel का नाम है, और नहीं तो आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में आपको मैं अपने telegram channel का लिंक दे दूंगा, वहाँ पर से आप सारा मॉडल पेपर को फ्री में डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। और बढ़िया से पढ़िए, तैयारी कीजिए, क्योंकि आप लोगों को टॉप करना है, अच्छा मार्क्स लाना है, ठीक है। चलिए तो हम लोग अब फटाफट सॉल्यूशन को देखते हैं, सॉल्यूशन क्या क्या है। और उससे पहले वीडियो को प्लीज़ लाइक करें और चैनल को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, तभी आप लोगों को न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता जाएगा, ठीक है। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है <clears throat> कि किसी बिंब का विकास, किसी बिंब का वास्तविक तथा समान साइज का प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए बिंब को उत्तल लेंस के सामने कहाँ रखा जाता है। तो उत्तल लेंस के सामने कहाँ पे रखेंगे, तो फोकस दूरी के दुगनी दूरी पे हम लोग रखेंगे, ठीक है। उसके बाद ध्रुव और वक्रता केंद्र को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं? ध्रुव और वक्रता केंद्र, ठीक है, सेंटर और फोकस दोनों को मिलाने वाली रेखा को क्या कहेंगे, तो इसे कहेंगे मुख्य अक्ष, ठीक है। मतलब आप देखते हैं ना, मान लीजिए कोई भी ये दर्पण लेते हैं तो यहाँ पे है ध्रुव, क्या क्या था, हाँ हाँ एक सेकेंड एक सेकेंड, वक्रता केंद्र, सेंटर और और फोकस, ये पूरा जो मिलता है ये किस पे होता है, एक मुख्य अक्ष पे होता है, ठीक है। प्रिंसिपल एक्सिस भी कहते हैं इसको। तो सी नंबर इसका ऑप्शन मतलब आंसर लिख लीजिएगा। उसके बाद थर्ड, दाढ़ी बनाने के लिए किस प्रकार का दर्पण का उपयोग करते हैं, तो अवतल दर्पण का, ठीक है। दाढ़ी बनाने के लिए अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं। लेकिन ऐसा देखा जाए तो है पढ़ने के लिए, उसको पढ़िए। बाकी इसमें दाढ़ी बनाने के लिए और डॉक्टर जो डेंटिस्ट होते हैं, दांत के डॉक्टर जो होते हैं, वो भी अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं। उसके बाद देखिए अवतल लेंस की फोकस दूरी होती है, तो अवतल लेंस की जो फोकस दूरी होती है वो हमेशा ऋणात्मक होती है और उत्तल लेंस की फोकस दूरी धनात्मक होती है, ठीक है। <clears throat> गला मेरा बार बार फंस जा रहा है, एक्चुअली आपको पहले ही बता चुके हैं कि तबीयत थोड़ा ख़राब है, बस ठीक हो रहा है धीरे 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 धीरे। आज भर लास्ट दवा चलना है, उसके बाद ठीक ही हो जाएगा, बस इसीलिए गला थोड़ा सा डिस्टर्ब कर रहा है। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है जब वस्तु रहता है। वस्तु कहाँ पे रहेगा तब बनेगा, तो वस्तु जब P तथा F के बीच में रहेगा तब है जो कि प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है।
ठीक है। उसके बाद सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि आंखों के रंगीन भाग को क्या कहते हैं? तो आंखों का जो रंगीन भाग होता है उसको परितारिका या आइरिस कहते हैं, ठीक है। सामान्य नेत्र का दूर बिंदु देखिए तो अनंत, याद रखिएगा, और याद हो भी गया होगा क्योंकि ये क्वेश्चन तो इतना रिपीट किया है। सामान्य नेत्र का दूर बिंदु अनंत है, निकट बिंदु आप लोग कमेंट कीजिएगा, ठीक है। सामान्य नेत्र का निकट बिंदु कितना है, हालांकि इसका भी बहुत बार पढ़ चुके हैं आप लोग। एट नंबर क्वेश्चन देखिए, प्रतिदिन सूर्योदय एवं सूर्यास्त के बीच लगभग कितने मिनट का अंतर होता है? तो हमेशा जो है दो मिनट का अंतर होता है, इसको याद रखिएगा। नाइन्थ नंबर है, दृष्टि दोष मुख्यतः होता है। तो दृष्टि दोष कितना प्रकार का होता है? तो तीन प्रकार का होता है, एक दूर दृष्टि, एक निकट दृष्टि और एक जरा दृष्टि दोष, ठीक है। दस नंबर क्वेश्चन है कि किसी विद्युत बल्ब का अनुमान अनुमानताक बीस वाट है, हंड्रेड वाट वोल्ट है, जब इसे एक सौ दस वाट प्रचलित करेंगे तब इसके द्वारा उपभोक्त शक्ति कितनी होती है, ठीक है। ये क्वेश्चन को आपको मैथमेटिकल है, सॉल्व कर लीजिएगा। बाकी मैं आप लोगों को इसका आंसर बता दूं, पचास वाट इसका आंसर आएगा, तो इसको फॉर्मूला बैठा करके सॉल्व करके देखिएगा। इलेवन नंबर क्वेश्चन है कि एक कूलाम आवेश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो एक कूलाम आवेश में है, इसमें जो है लगभग zero point six into ten to the power nineteen electron होंगे, ठीक है। अब आगे देखिए ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है कि चुंबकीय क्षेत्र अधिक प्रबल होता है। चुंबकीय क्षेत्र कहाँ सबसे ज़्यादा अधिक प्रबल होता है, यानी चुंबक में सबसे ज़्यादा पावर कहाँ पे होता है? तो चुंबक में सबसे ज़्यादा पावर जो है वो आपको ध्रुव पे मिलेगा, ठीक है। जो ध्रुव होता है चुंबक का, मान लीजिए ये चुंबक है तो चुंबक का दो ध्रुव होता है, ये वाला नॉर्थ, ये वाला साउथ। तो सबसे ज़्यादा पावरफुल जो होता है चुंबक का, मतलब चुंबक में पावर सबसे ज़्यादा ये ध्रुव पे ही होता है, ठीक है, बीच में उतना नहीं होता है, इसके मुकाबले में सबसे ज़्यादा ध्रुव पे मिलता है। उसके बाद उपयोगी पवन ऊर्जा प्राप्त करने हेतु पवन का न्यूनतम वेग होना चाहिए। तो न्यूनतम वेग कितना, मतलब तेज़ी से पवन चले, हवा चले, जिससे हम लोग पवन ऊर्जा प्राप्त कर सकते हैं, तो इसके लिए है पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है, कम से कम पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा रफ्तार से पवन चलेगा तभी हम पवन ऊर्जा इससे तो मतलब तैयार कर पाएंगे। फोर्टी नंबर है, अम्ल एवं क्षारक के बीच की अभिक्रिया कहलाती है। जब हम अम्ल और क्षारक दोनों को अभिक्रिया करवाएंगे तो क्या हो जाएगा, उदासीन हो जाएगा, ठीक है, तो ये उदासीनीकरण कहलाता है। फिर साग सब्जियों का विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस अभिक्रिया का उदाहरण है? तो ये जो है आपका साग सब्जी दोनों को, मतलब ये जो है साग सब्जी ये सब कंपोस्ट बनता है, तो ये एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है, ठीक है। उसके बाद आइए सिक्सटी नंबर क्वेश्चन में B L two plus N A two S O four और बी एस ओ फोर बन जाएगा प्लस टू एन ओ, किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो यहाँ पे देखिए आपका जो है ये बी ए जो है एस ओ फोर से मिल गया, ठीक है, और इधर एन ए जो है वो एल से मिल गया, ठीक है। तो बी ए इसमें क्या हुआ, एस ओ फोर भी विस्थापित हुआ और एल भी विस्थापित हुआ, तो दोनों विस्थापित हुआ, इसीलिए इसको द्विविस्थापन अभिक्रिया कहेंगे। देखिए विस्थापन, द्विविस्थापन ये सब है, संयोजन, वियोजन, ये सबको देख लीजिएगा ज़रा, और बहुत सिंपल भी है। संयोजन में क्या होता है, जुटता है, वियोजन में टूट जाता है। मान लीजिए कार्बन प्लस ऑक्सीजन दोनों जुटा तो कार्बन डाइऑक्साइड बन गया, तो ये आपका संयोजन अभिक्रिया। वही वियोजन में कार्बन डाइऑक्साइड ऐसे विशेष तौर पे एच टू ओ अगर ये टूटता है तो एच टू प्लस ओ बन जाएगा, ठीक है, तो ये वियोजन हो गया। तो विस्थापन में तो देख लीजिए कि जो है इसका मान लीजिए इसमें जो है वो कोई एक तत्व विस्थापित होकर दूसरे में चला जाएगा, ठीक है। सत्रह नंबर, उदासीनीकरण अभिक्रिया से प्राप्त होता है। तो उदासीनीकरण अभिक्रिया से क्या प्राप्त होता है? जब कोई भी अभिक्रिया करवाएंगे और वो उदासीन हो जाता है तो इससे हम लोगों को प्राप्त होगा लवण और जल दोनों, ठीक है। जब कोई भी दो करवाइए, मान लीजिए है सोडियम प्लस एच सी एल, देख लीजिए ज़्यादा एग्जाम्पल से ज़्यादा याद रहता है, सोडियम प्लस एच सी एल, अगर ये दोनों को अभिक्रिया भी करवा करके आप देखिए तो सोडियम क्लोराइड इधर क्या बोलते हैं लवण और जल ये बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए पदार्थ पदार्थ ए बी सी डी का पीएच मान क्रमशः दो सात दस चौदह है, तो इनमें से कौन सा पदार्थ अम्ल है? तो देखिए अम्ल क्या होता है, तो जिसका सात से कम होता है पीएच मान, तो ये जो दो है यानी कि ए नंबर है ना, ए आपका इसका पीएच मान कम है, यही अम्ल है। एंटासिड का उदाहरण है, इससे देखिए पिछले वाले model paper में एंटासिड दिया था, आई थिंक पहला या दूसरा model paper में था। तो एंटासिड किसका उदाहरण है? तो देखिए मिल्क ऑफ मैग्नीशियम और बेकिंग सोडा दोनों का उदाहरण है। जब पेट में एसिडिटी हो जाता है, गैस हो जाता है, तो हम लोग एंटासिड का उपयोग करते हैं गैस को कम करने के लिए। चलिए आगे देखते हैं बीस नंबर क्वेश्चन, कौन सा पदार्थ क्लोरीन से अभिक्रिया करके विरंजक चूर्ण बनाता है? ठीक है, तो इसमें से कौन सा पदार्थ है? तो आपका C A O, calcium oxide, C A O जब क्लोरीन से अभिक्रिया करेगा तो आपका विरंजक चूर्ण बन जाएगा C A O C L two, है ना, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड भी कहते हैं इसको। उसके बाद उभयधर्मी ऑक्स के ऑक्साइड के उदाहरण, उभयधर्मी ऑक्साइड का उदाहरण आपका हो जाएगा ये एल टू ओ थ्री भी और टू एन ओ भी हो जाएगा, इसलिए दोनों। उसके बाद यहाँ पर भी एन जो है ना, एन अच्छा टू एन ओ नहीं, जेड होना चाहिए ना, Z N O, Z N O होगा, ठीक है, टू नहीं। उसके बाद जेड एन यानी जिंक होगा। देखिए ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन है, कांसा मिश्र धातु है, तो कांसा किसका मिश्र धातु है? तो देखिए ये हो जाएगा आपका कॉपर और एस एन, ठीक है, कॉपर और टीन का मिश्र धातु को कांसा कहते हैं। फिर चाकू से काटा जा सकने वाला धातु कौन सा धातु है जिसको चाकू से आसानी से काट सकते हैं? तो आपका ये हो जाएगा सोडियम। ये आप नाइन क्लास में पढ़े होंगे, सोडियम को चाकू से भी आसानी से काट सकते हैं। उसके बाद चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि इनमें से किस तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो, आठ और सात है? तो देखिए आठ, दो, दस, सात, सत्रह, सत्रह किसका परमाणु संख्या है? तो सत्रह परमाणु संख्या आपका क्लोरीन का हो जाएगा, तो इसका आंसर क्लोरीन हो जाएगा। उसके बाद पच्चीस नंबर है, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? असत्य कथन का पहचान करना है। तो देखिए यहाँ पे जो है आपका मीथेन असंतृप्त, अच्छा असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में द्विआबंध एवं त्रिआबंध होता है, सही है। मीथेन असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है। और एल्काइन का सामान्य सूत्र सी एन माइनस टू तो नहीं होता है। अल्काइन का सामान्य सूत्र सी एन एस वन। देखिए यहाँ पे जो है इसमें आपका थोड़ा सा कन्फ्यूज़न है, आप इसको चेक कर लीजिएगा। ऐसे इसका आंसर बी हो सकता है और डी भी हो सकता है, ठीक है, बी या डी, तो आप इसको थोड़ा चेक कर लीजिएगा, बाकी बी सही है। उसके बाद बेंजीन का अनुसूत्र, तो बेंजीन का अनुसूत्र क्या होता है, तो सी सिक्स एच सिक्स, ठीक है। उसके बाद इनमें से कौन सा तत्व उपधातु नहीं है, उपधातु नहीं है तो आपका हाइड्रोजन उपधातु नहीं है, क्योंकि हाइड्रोजन उपधातु नहीं है क्योंकि हाइड्रोजन तो गैस है ना, ठीक है। बाकी बोरोन, सिलिकॉन, जर्मेनियम ये सब उपधातु है। फिर पाइरुवेट के विखंडन से यह C O two carbon dioxide और जल तथा ऊर्जा देता है और यह क्रिया होती है, यह क्रिया कहाँ होती है? एक क्रिया माइटोकॉन्ड्रिया में होती है, तो बी नंबर ऑप्शन इसका सही हो जाएगा अट्ठाईस का। उनतीस नंबर, पौधों में वाष्पोत्सर्जन किस भाग में होता है? तो वाष्पोत्सर्जन तो जानते हैं पत्ती, पत्ता में होता है वाष्पोत्सर्जन का प्रक्रिया। तीस से अमाशय में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? अमाशय, जिसके कारण खाना पच जाता है, तो अमाशय में पेप्सिन एंजाइम पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद इकतीस नंबर क्वेश्चन है कि दो तंत्रिका के मध्य खाली स्थान को क्या कहते हैं? तो दो तंत्रिका के खाली स्थान को सिनेप्स कहते हैं। उसके बाद फल को पकाने के लिए कौन सा हार्मोन उत्तरदायी है? तो देखते हैं ना, केला ये सबको पकाया जाता है तो उसके लिए एथिलीन, एथिलीन का उपयोग किया जाता है ये सब पकाने के लिए, आ, मतलब कृत्रिम तौर पे ऐसे केमिकल बना करके। बाकी पेड़ में भी होता है जिसके कारण से फल पक जाता है, ठीक है, एथिलीन हार्मोन के कारण पेड़ में फल पकता है। उसके बाद मलेरिया परिजीवी का नाम क्या है? तो मलेरिया परिजीवी का नाम आपका हो जाएगा प्लाज्मोडियम। उसके बाद है चौंतीस नंबर, निम्न में से कौन मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? तो देखिए अंडाशय, गर्भाशय और डिंबवाहिनी ये तीनों जो है मादा जनन तंत्र का ही भाग है। शुक्रवाहिका ये मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है, ये पुरुष जनन तंत्र का भाग है, ठीक है। उसके बाद छः पैंतीस नंबर है, मानव शरीर में किसी सामान्य कोशिका में गुणसूत्रों के युग्म कितने युग्म होते हैं? तो गुणसूत्र का युग्म जो है वो तेईस होता है, ठीक है, तेईस जोड़े। अगर वही संख्या पूछे कि कितना गुणसूत्र होता है संख्या में तो छियालीस होगा, कंफ्यूज मत कीजिएगा, ठीक है। अगर आपसे डायरेक्ट संख्या बोले तो छियालीस और युग्म पूछे या जोड़ा पूछे तो तेईस जोड़े या तेईस युग्म होते हैं, ठीक है। उसके बाद मानव में स्त्री में लिंग गुणसूत्र क्या होता है? तो लिंग गुणसूत्र जो है स्त्री में एक्स एक्स होता है, ठीक है, एक्स एक्स पाया जाता है। उसके बाद और पुरुष में एक्स वाई होता है। निम्न में से कौन जैव अनिम्नीकरण पदार्थ है? तो जैव अनिम्नीकरण पदार्थ डीडीटी हो जाएगा आपका। उसके बाद अड़तीस नंबर है, पेड़ पौधे जंतु तथा सूक्ष्म जीव पर्यावरण के कैसे घटक हैं? ठीक है, पेड़ पौधे जीव जंतु तो ये सब जैविक घटक हैं, एकदम सिंपल क्वेश्चन है, तो जैविक इसमें हो जाएगा। उसके बाद देखिए उनचालीस।
ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत है। तो ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत क्या हो जाएगा? तो देखिए जो हम लोग अभी नया यूज़ कर रहे हैं तो वो पवन ऊर्जा है। विद्युत ऊर्जा तो शुरू से उपयोग कर रहे हैं, पेट्रोलियम भी बहुत पहले से यूज़ हो रहा है, कोयला भी परंपरागत तौर पे यूज होते आ रहा है। तो गैर परंपरागत पवन ऊर्जा, इसका उपयोग हम लोग हाल फिलहाल में शुरुआत किए हैं। फिर कुल्ह जल संचय की एक पुरानी विधि है, यह निम्नांकित किस प्रदेश में लाई जाती है? कुल्ह जल संचय का जो विधि है इसको हिमालय का प्रदेश में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे आपका 40 क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, साइंस का set 4 भी कंप्लीट हो गया। अब उसके बाद हम लोग के पास सेट 5 है, तो सेट 5 का भी हम लोग वीडियो फटाफट अपलोड करेंगे, सेट 5 को भी देख लेंगे, ठीक है। तो वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों के पास भी शेयर कर दें। और फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।